साथियों इस टीका करण अभ्यान की पुक्ता तैयारियों के लिए राज्य सरकारों के सहयोग से देश के कौने कौने में ट्रायल्स किये गए हैं ड्राय रंस हुए हैं विशेश तोर पर बनाये गए कोविन डिजिटल प्लेटफॉर्म में टीका करण के लिए रेजिस्ट्रेशन से लेकर ट्रेकिंग तक की व्यवस्ता है आपको पहला टीका लगने के बाद दूसरी डोज कब लगेगी इसकी जानकरी भी आपके फोन पर दी जाएगी और मैं सभी देश वाशियों को ये बात फिर याद दिलाना चाहता हूँ कि कोरोना वैक्सिन की दो डोज लगनी बहुत जरूरी है एक डोज ले लिया और फिर भूल गए ऐसे आग गलती मत करना और जैसा एक्सपर्स कह रहे हैं पहली और दूसरी डोज के बीच लगभग एक महने का अंतराल भी रखा जाएगा आपको ये भी याद रखना है कि दूसरी डोज लगाने के दो हपते बाद ही आपके शरीर में कोरोना के विरूद जरूरी शक्ति विक्सित हो पाएगी इसलिए टीका लगते ही आप असावधानी बरतने लगें मास निकाल कर रख दें दोगज की दूरी भूल जाएं ये सब मत करिएगा मैं प्रासना करता हूं मत करिएगा और मैं आपको एक और चीज बहुत आगरत से कहना चाहता हूं जिस तरह धैरिय के साथ आपने करोना का मुकाबला किया वैसे ही धैरिया अब वैक्सिडेशन के समय भी दिखाना है साथियों इतिहास में इस प्रकार का और इतने बड़े स्तर का टिका करना भ्यान पहले कभी नहीं चलाया गया है ये भ्यान कितना बड़ा है इसका अंदाज आप सिर्फ पहले चरण से ही लगा सकते हैं दुनिया के सो से भी जादा ऐसे देश हैं जिनकी संख्या तीन करोड से कम है और भारत वैक्सिनेशन के अपने पहले चरण में ही तीन करोड लोगों का टिका करन कर रहा है दूसरे चरण में हमें इसको तीस करोड की संख्या तक ले जाना है जो बुजुर्ग है जो गंभीर बिमारी से ग्रस्त है उन्हें वो अगले चरण वाले चरण में ठीका लगेगा आप कलपना कर सकते हैं तीस करोड की आबादी से उपर के दुनिया के सिरफ तीन ही देश है खुद भारत, चीन और अमेरिका और कोई भी देश ऐसा नहीं है जिनकी आबादी इनसे ज़्यादा हो इसलिए भारत का टीका करन अभ्यान इतना बड़ा है और इसलिए यह भ्यान भारत के सामर्थ को दिखाता है और मैं देश वाजियों को एक और बात कहना चाहता हूँ हमारे वैज्ञानिक हमारे एक्सपर्स जब दोनों मेड इन इंडिया वैक्सिन की सुरक्षा और प्रभाव को लेकर आस्वस्त हुए तबी उन्होंने इसके इमर्जेंसी उप्योग की अनुमती दी है इसलिए देश वाजियों को किसी भी तह के प्रपेगंडा अफ़ाएं दूस प्रचार से बच कर रहना है साथियों भारत के वैक्सिन वैज्ञानिक हमारा मेडिकल सिस्टिम भारत की प्रक्रिया की पूरे विश्व में बहुत विश्वस नेता है और पहले से हैं हमने ये विश्वास अपने ट्रेक रिकॉर्ड से हासिल किया है मेरे प्यारे देश वास्यों हर हिंदुस्तान इस बात का गर्व करेगा कि दुनिया भर के करीब साथ प्रतिशत बच्चों को जो जीवन रक्षक ठीके लगते हैं वो भारत में ही बनते हैं भारत की सकत वैज्वानिक पक्रियाओं से ही होकर के गुजरते हैं भारत के वैज्वानिकों को और वैक्सिन से जुड़ी हमारी विशसग्यता पर दुनिया का इविश्वास modeled in इंडिया कोरोना वैक्सिन में और मजबुद होने वाला है